प्लीज मने चनल को सब्सक्राइब करें और बे लाइकन को तबाईए नई नी रेसिपी इस वीडियो को सब्सक्राइब देखने के लिए हाई फ्रेंज वेलकाम टू भूरी बोच डेसिपी आज हम बनाएंगे चिकेन फ्राइड राइज यह बहुत ही असनी से घर पे बना सकते हो फ्राइड राइज को कैसे बनाते हैं सिखने के लिए वीडियो को पुड़ा एंट तक देखिए पहले चिकेन को मरिनेट करके रखेंगे इसलिए चिकेन का अच्छे से क्लीन कर लिया है और छोटा छोटा पीस कर लिया है इसमें डालेंगे नामक गोल मीच पाउडर वन टेबल स्पून कनफलोर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें वन टेबल स्पून ओयल डाल फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो अंडा लिया है इसमें थोड़ा सा नमख डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे कराई पे तेल गरम करने के लिए दिया है तेल गरम हो गया है इसमें अंड़ा को डाल देते है इसको हलका सा फ्राई करेंगे ज्यादा फ्राई नहीं करेंगे नहीं तो हाड हो जाएगा फ्राई हो गया है इसको प्लेट में उठा लेते हैं कराई पे थोड़ा सा ओयल डाल देते हैं इसमें चिकेन को डाल देंगे चिकेन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे देखिए चिकेन हलका सा ब्राउन हो गया है बतलब चिकेन अच्छे से फ्राई हो गया है इसको प्लेट में उठा लेते हैं फिर से कड़ाई पे तीन टेबल स्पून ओयल डाल देंगे इसमें चॉप्ट लैसून डाल देंगे इसको हल्का सा फ्राई करेंगे फ्राई करने के बाद सारे वेजिटेबिल को डाल देंगे मैंने बीन, प्याज, गाजर, हरी मिल्च डाला है अब आपके मैं परसंट सज्जिया डाल चकते हो हल्का सा फ्राई करेंगे फ्राई करने के बाद टामाटर डाल देंगे टामाटर को हल्का सा भूनेंगे भूनने के बाद स्वाद के अनुसर नमक डाल देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद साइट चिकेन को डाल देंगे उसके बाद एक चमच भीनिकार और एक चमच श्यासस डाल देंगे फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद फ्राईड एक डाल देंगे उसके बाद राईज टाल देंगे इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे देखिए कितना सिंपिल तरीके से बनाया है खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगी अब घर पर जरूर ट्राई करें मेरी रेसिपी अब लोगों को पसंद है तो लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताएं और नहीं नहीं रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें